Hello, welcome back to my channel. मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम उबले हुए आलू से कुछ व्रत के लिए बनाने जा रहे हैं। तो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है और अच्छी होती है और कूटू के आटे से बनाने वाले हैं। ये मैंने कुछ आलू लिए हैं उबले हुए और इनको मैश कर लिया है। इनमें ना गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैंने अदरक कूटने हुए उससे मैश किया है। आप चाहें तो इन्हें कद्दूकस भी कर सकते हैं और ये मैंने कूटू के आटे को इसमें छलनी में डाल लिया है, क्योंकि इसमें छिलके होते हैं, ये काला काला सा छिलका निकलता है, इसलिए इसको छान के लें। अगर आपका आटा साफ़ है तो आप ऐसे भी ले सकते हैं और ये है काला नमक। आप चाहें तो एक और सफ़ेद नमक आता है व्रत के लिए, वो भी ले सकते हैं। और ये मैंने कुछ काली मिर्च ली है, इनको अच्छे से कूट लेते हैं बारीक सा। तो इनको मैंने कूट लिया है और अब इनको सबको मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। एक डोसा बना लेते हैं, जैसे आटा लगाते हैं रोटी पूरियों के लिए, इस तरह से बना लेना है इसको कुछ। ये ज़्यादा अगर आपको ढीला लूज़ लगे तो आप इसमें और मिला सकते हो। कुछ ऐसा होना चाहिए जो हाथ में चिपके नहीं और इसके पेड़े से बन जाएँ। और ये हमने चढ़ा दिए कढ़ाई और इसमें मैंने देसी घी लिया है। आप चाहें तो रिफाइंड भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने देसी घी लिया है। आप बटर रिफाइंड कुछ भी ले सकते हैं। वैसे व्रत में हमारे यहाँ खाते नहीं हैं तेल रिफाइंड तो इसलिए मैंने देसी घी चढ़ाया है। और अब बना लेते हैं इसके पेड़े से। इसको मैंने ग्रीस रख लिया ताकि बना बना के इसके ऊपर रखते जाएँ, ताकि ये चिपके नहीं। ये वैसे भी नहीं चिपकेंगी क्योंकि आटा एकदम बहुत सॉफ्ट और परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। तो इस तरह से इनको बना लेना है। पहले मुट्ठी सी बना लेनी है गोल गोल पेड़े से और फिर इसको थोड़ा सा दबा देना है। इस तरह से बना के रख लेना है इनको सारियों को। तो इसे बनाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, ना ही हाथों में चिपकता है। मैंने हल्का सा घी लगा लिया था हाथों में और इस तरह से बना बना के रखती जा रही हूँ मैं। और ना ही इसके किनारी फट रही हैं, बिल्कुल चिकनी बन रही हैं। तो तेल मेरा घी गर्म हो चुका है। अब इसमें हम जो मैंने बना के रखी हैं उनको छोड़ देते हैं सारियों को एक एक करके आराम से। और मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है ताकि ये जले नहीं, ऊपर से ये जल जाएँगी, अंदर से कच्ची रह जाएँगी। तो इसलिए मैंने गैस को मीडियम फ्लेम पे रखा हुआ है। तो मीडियम फ्लेम पे ये अच्छी सिक्के तैयार होंगी, कुरकुरी क्रंची। तो इस तरह से इन्हें थोड़ी देर छोड़ के फिर इन्हें धीरे धीरे पलट लेना है और ऐसे ही अलटते पलटते इनको अच्छे से सेक लेना है।
और इन पर धीरे धीरे ऐसे सेकेंगे तो एक अच्छा सा कलर आ जाएगा और क्रंची सी बन के तैयार होंगी है और बीच में से बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेंगी। तो इस तरह से सेक लेना है इनको अलटते पलटते हुए। तो एक बैच मेरा तैयार हो चुका है और देखिए कितने अच्छे से सिका है। तो इसी तरह से मीडियम लो फ्लेम पे सेक लेना है, ज़्यादा तेज़ पे नहीं सेकना है। और दूसरा बैच अब हम इसमें डाल देते हैं और देखिए कितनी सुंदर सी बन के तैयार हुई है, कितना अच्छा कलर आया है। तो आप भी एक बार इस तरह से ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि navratri चलने वाले हैं, आप किसी भी व्रत में इसको खा सकते हैं। और वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। और जो आपकी थोड़ी बहुत इधर उधर रह जाए ऊपर नीचे तो उसे इस तरह से चमची से तेल कर देना है ताकि वो आसानी से छूट जाए, कढ़ाई में चिपके नहीं। और ये मेरा दूसरा बैच भी तैयार हो गया है, कितना अच्छा सिक्के तैयार हुआ है, कितना अच्छा कलर आया है। तो सबको इसी तरह से सेक लेना है और इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। फटाफट से आलू उबालो और फटाफट से बना लो। वैसे कूटू के पकौड़े बनाते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है, इसमें बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती हैं। आप इसे दही चटनी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हो।